हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि F I D I data analysis कितना ज़्यादा काम आता है फॉर इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए। मतलब अगर आप इंट्राडे ट्रेड करते हैं तो क्या आपको F I D I data देखना चाहिए, F I D I data analysis का क्या वाकई ही यूज़ है भी या फिर नहीं है। तो सबसे पहले मैं आपसे एक सिंपल क्वेश्चन पूछता हूँ। क्वेश्चन ये है कि F I D I data कब हमें पता चलता है? जब मार्केट एंड हो जाता है, जब मार्केट बंद हो जाता है, उसके एंड में हमें F I D I data का पता चलता है। फॉर एग्जांपल मैं आपको ले चलता हूँ एन एस ई के वेबसाइट पे। एन एस ई वेबसाइट या फिर आप गूगल पे सर्च करेंगे F I D I data तो आपको ढेर सारे वेबसाइट मिल जाएगा, जिसमें से सबसे ट्रस्टेड जो वेबसाइट है वो है एन एस ई का वेबसाइट। तो इस पर अगर आप आएंगे तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, ये देखिए, यहाँ पे खुद भी ये एन एस ई वाले अपलोड करते हैं और डेटा एफ I D I का। तो ये जो एफ I D I का जो डेटा कलेक्टेड होता है वो कब कलेक्टेड होता है? जब ट्रांजैक्शंस ऑलरेडी कंप्लीट हो जाता है, मतलब ऑलरेडी जब सारा ट्रेड हो चुका होता है, जब साढ़े तीन बजे मार्केट क्लोज हो जाता है, उसके बाद ये सारा डेटा को कलेक्ट करके इस वेबसाइट पे अपलोड किया जाता है। और लोग क्या करते हैं कि सिंपल इन सब डेटा को देखते हैं और वो अगले दिन प्रिडिक्ट करते हैं, अगले दिन एनालिसिस करते हैं इस डेटा के बेस पे, जो कि ये डेटा एक्टिव है ही नहीं, जो ये डेटा का सारा ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो चुका है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो डेटा है 9 फरवरी 2024 और आज जो है वो 12 फरवरी 2024 है। तो आप मुझे बताइए कि यहाँ पे जो डेटा है बाय वैल्यू इतना है, सेल वैल्यू इतना है। तो अगर कोई इस डेटा को देख के आज के लिए कोई एनालिसिस कर रहा है तो कोई भी उसका मतलब नहीं है। क्यों मतलब नहीं है, इसके पीछे का लॉजिक क्या है वो भी मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए। इस वीडियो को देखने के बाद आपको खुद भी समझ में आएगा, थोड़ा सा आपका दिमाग खुलेगा कैसे एक्सचेंजेस काम करता है और कैसे ये डेटा वगैरह आप में आप लोग फंसे रहते हो। तो यहाँ पे आपको ये जो डेटा दिख रहा है वो डेटा दिख रहा है 9 फरवरी का। अब 9 फरवरी का जो मार्केट है वो ऑलरेडी यहाँ पे क्लोज हो चुका है। 9 फरवरी का मार्केट था इस दिन, इस दिन सारा डेटा कलेक्ट हुआ, वहाँ पे आ गया। अब मुझे बताइए जो 12 फरवरी का होगा वो सारा फ्रेश होगा, इसका डेटा ना तो कहीं पे होता है ना ही कोई आपको दे सकता है, क्योंकि ये सारा डेटा एन एस ई के पास खुद भी नहीं होता है, क्योंकि उस दिन लाइव सारे ट्रांजैक्शन चल रहे होते हैं, तो कोई भी कैसे कोई डेटा कहीं पे अपलोड कर सकता है या फिर कोई भी आपको कैसे डेटा दे सकता है। सिंपल आप ये खुद भी सोच सकते हो। अब क्या होगा, आज जो 12 तारीख है पूरा आज साढ़े तीन बजे मार्केट क्लोज होगा, सारा डेटा को कलेक्ट किया जाएगा। डेटा कलेक्ट करने के बाद जहाँ पे अभी मैंने आपको दिखाया 9 फरवरी 2024, सिंपल वहाँ पे अपलोड कर दिया जाएगा। इतना बाय वैल्यू था, इतना सेल वैल्यू था। और जब अगला दिन खुलेगा तो उसका क्या करेंगे, आज का डेटा देख के फिर कल के लिए प्रेडिक्ट करेंगे, जो कि एकदम गलत है, क्योंकि उसका कोई भी यूज़ ही नहीं है। और ख़ास करके इंट्राडे ट्रेडिंग कर रहे हैं तो आपको F I D I data या फिर कुछ भी नहीं देखना चाहिए। अगर आप इस वीडियो को यहाँ तक देख रहे हैं तो मैं आपसे एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूँ कि चाहे वो F I D I data हो, चाहे वो रिटेलर हो, चाहे वो कोई भी इंस्टीट्यूशंस, अगर कोई भी बाय या सेल का एक्टिविटी करते हैं तो हमें कहाँ पता चलेगा? सबसे पहले सबसे पहला जो हमें पता चलेगा वो है चार्ट पे। जो एक्सचेंजेस होते हैं, जो एन एस ई एक्सचेंजेस है, वो क्या करेगी, सिंपल अगर यहाँ पे कुछ भी अगर ट्रांजेक्शन्स हो रहा है तो सबसे पहले कहाँ पता चलेगा, चार्ट पे रिफ्लेक्ट होगा। चार्ट ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, बाय कर रहा होगा कोई तो ऊपर जाएगा, सेल कर रहा होगा तो नीचे जाएगा, मतलब कि चार्ट पे रिफ्लेक्ट होगा। सबसे ज़्यादा आपको फोकस कहाँ करना चाहिए, सबसे ज़्यादा फोकस आपको चार्ट पे करना चाहिए, ना कि F I D I data. F I D I data ने तो आज इतना सेल करके गए थे और आप बाय करके गए थे, इन सब का कोई भी यूज़ नहीं होता है इंट्राडे ट्रेडिंग में। और जिस दिन आज मान लीजिए बारह तारीख है तो बारह तारीख का कहीं पे भी कोई भी डेटा अवेलेबल है तो आप मुझे बता दो। फॉर एग्जांपल जो टाइम है, मतलब जो दिन है, वो एंड होने के बाद सारा डेटा आपको मिल जाएगा। आज आज का जो बारह तारीख है वो आज ख़त्म होने के बाद साढ़े तीन बजे के बाद सारा डेटा आपको मिल जाएगा F I D I data का। लेकिन आप मुझे ये बताओ कि आपको जब बारह तारीख मार्केट खुलने से पहले क्या आपको कहीं पे कोई भी डेटा दिखाई दिया था कि नहीं आज एफ I D I वाले बाय करने वाले, इंस्टीट्यूशन आज सेल करने वाले, कहीं पे भी कोई भी इस तरह का कोई भी डेटा आपको देखने को मिला नहीं मिलेगा। तो आप लोग क्यों प्रीवियस डेटा पे बिलीव करते हैं, क्यों आप लोग जो F I D I data के पीछे पड़े रहते हैं कि नहीं F I D I data ने ये किया है तो आज ये हो सकता है, आज वो होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एफ I D I का जो भी डेटा है वो ऑलरेडी उनको जो करना था वो उस दिन करके चले गए होंगे। अब आपको उस डेटा का कोई भी आपका यूज़ नहीं है। ये नॉर्मली जो रिटेल ट्रेडर है वो समझते नहीं है, और यूट्यूब पे जो वीडियोस बनाते हैं वो ऐसे ऐसे वीडियो आपको दिखाई दिखेंगे कि F I D I data के साथ ट्रेड करो, इतना सक्सेस रेशियो है, ये सक्सेस रेशियो है, वो success ratio. But F I D I का जो डेटा होता है वो जब मार्केट एंड हो जाता है तब आपको मिलेगा, पहले मिल जाता तो आपके लिए बेनिफिशियल होता। तो कभी भी आपको F I D I data पे बिलीव नहीं करना है, कोई भी F I D I data आपको चेक नहीं करना है कि हाँ आज डी आई ये किया, आज एफ आई ये किया, आज इंस्टीट्यूशन ये किया, क्योंकि वो सारा डेटा प्रीवियस डे का है। प्रीवियस डे प्रीवियस डे में उनको जितना करना था वो उन्होंने कर लिया है। अब जो फ्रेश फ्रेश डे होगा, जैसे कि थर्टीन तेरह तारीख, अब तेरह तारीख का जो भी होगा वो चार्ट पे आपको रिफ्लेक्ट होते हुए दिखेगा। तो अगर आपको चार्ट पढ़ना आता है तो वो सबसे ज़्यादा बेस्ट है। चार्ट के अकॉर्डिंग अगर आप ट्रेड करते हो तो वो सबसे ज़्यादा बेस्ट है। अगर आप F I D I के पीछे पड़े हो तो वो थोड़ा सा लॉजिकल नहीं होता है, क्योंकि जो भी एक्सचेंजेस होते हैं वो सबसे पहले अपडेट कहाँ पे करते हैं, उनको सीधा चार्ट से मतलब है। उनके पास कोई भी ट्रांजैक्शन कंप्लीट होगा वो कहाँ दिखेगा, डायरेक्टली चार्ट पे दिखेगा। ना वो पहले इंडिकेटर के पास भेजेगा, ना वो पहले ऑप्शन चैन के पास भेजेगा, ना वो पहले वो जो F I D I data upload करने वाले होते हैं उसके पास भेजेगा। तो सिंपल आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि चार्ट सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। फोकस आपको एक ही चीज़ पे करना है, वो है चार्ट। कुछ भी होगा चार्ट पे दिखेगा, चाहे कितना भी बड़े लोग यहाँ पे ख़रीदारी कर लें, बेच दें, कुछ भी हो, रिफ्लेक्ट आपको होता हुआ इस तरह से कहाँ पे दिखेगा, चार्ट पे दिखेगा। तो चार्ट पे फोकस आपको करना चाहिए, ना कि F I D I data के बारे में लोग बता रहे हैं, ये यूट्यूबर बोल दिया कि नहीं F I D I data ये किया है वो किया है, तो आज ऐसा हो सकता है। अब हज़ारों वीडियो बन जाएगा F I D I data वालों कि मैंने पहले ही बताया था, F I D I data ने सेल बताया था, ये हुआ था वो हुआ था, जबकि लाइव मार्केट में कुछ और ही होता है, लाइव मार्केट में कुछ और ही होता है, लाइव मार्केट में जो साइकोलॉजी होता है वो कुछ और ही होता है। तो मैं सिंपल सा आपसे यही बोलूँगा कि अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो, ट्रेडिंग में नए हो चाहे पुराने हो, F I D I data को अगर आप देखते हो डेटा एनालिसिस करने के लिए, इंट्राडे ट्रेड करने के लिए, तो बिल्कुल भी आप बंद कर दो, क्योंकि इसका कोई भी यूज़ नहीं है। ज़्यादातर जो रिटेलर्स होते हैं वो इन्हीं सब चीज़ों में फंसे हुए होते हैं, और जो यूट्यूबर्स होते हैं वो भी ऐसे ही कुछ वीडियो बनाते हैं सो that और भी लोग थोड़ा सा उसको देखें, थोड़ा सा ये इजी लगता है, आसान लगता है। चार्ट थोड़ा सा पढ़ना कॉम्प्लिकेटेड होता है, लेकिन जो चीज़ें आसान है, इजी है, उससे काम नहीं चलता। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ों को आप देखोगे, पढ़ोगे, चार्ट को अगर रीड करना आप सीखोगे तो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। F I D I data से कुछ भी नहीं होगा। तो I hope कि मैंने आपको इसके पीछे का साइकोलॉजी और लॉजिक बता दिया है। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।